पिछले वीडियो में हम ये डॉज दी एनिमी का गेम बना रहे थे, जिसमें बटन ए बी प्रेस करने से हम अपने प्लेयर को मूव कर सकते हैं लेफ़्ट और राइट, और अगर कोलिजन होता है तो गेम ओवर हो जाता है। तो इस गेम को और हम थोड़ा इम्प्रूव करते हैं। तो अभी तो एट वन टाइम एक ही एनिमी आ रही है और उस एनिमी की स्पीड हम इस वाले पॉज से कंट्रोल कर सकते हैं। तो अगर मैं ये बढ़ा देता हूँ, इसको मैं अगर वन सेकेंड कर देता हूँ, तो ये जो एनिमी है ये बहुत धीरे धीरे नीचे आएगी, गिविंग एम्पल टाइम अपने प्लेयर को मूव करने के लिए। तो एक तरीका तो ये है कि हम यहाँ से जितनी पॉज को हम कम कर देंगे उतना गेम जो है वो डिफ़िकल्ट हो जाएगा। पर मान लिया जाए कि हम चाहते हैं कि अभी एट एट वन टाइम एक ही एनिमी नीचे आ रही है, और हम चाहते हैं कि एट वन टाइम में भी दो या तीन एनिमी जो हैं वो नीचे आएँ ताकि गेम और चैलेंजिंग बन जाए। तो ये करने के लिए हमारे को इसेंशली क्या करना है कि ये जो हमने पहले एनिमी वन का वेरिएबल बना के ये जो प्रोग्रामिंग करी थी, हमारे को इसको डुप्लीकेट करना है। तो मैं सबसे पहले वेरिएबल में जाके मेक न्यू वेरिएबल करके यहाँ कह रहा हूँ एनिमी टू, और फिर मैं ये जो पूरा लूप है फॉरएवर का मैं इसको रिपीट कर रहा हूँ, और यहाँ पर हम केवल ये बात चेंज कर रहे हैं कि फॉरएवर सेट एनिमी टू, और हम यहाँ कह रहे हैं कि स्प्राइट जो है वो एक्स कोऑर्डिनेट ज़ीरो से फोर तक की वैल्यू हो सकती है, यानी कि एक्स एक्सिस पे वो ज़ीरो वन टू थ्री फोर इनमें से कहीं भी स्पॉन हो सकता है एनिमी टू, पर वाई की वैल्यू ज़ीरो है। तो हम, हमें पता है कि ये जो हमारा, ये हमारे एक्स हैं और ये हमारी वाई एक्सिस है, तो एक्स में जो हमारी एल ई डीज़ लगी हैं वो एक्स ज़ीरो फिर एक्स वन फिर एक्स टू फिर एक्स थ्री एक्स फोर ऐसे हैं, और वैसे ही Y zero one two three four ऐसे हैं। तो हम यहाँ कह रहे हैं कि जो सेकंड एनिमी है उसको भी वाई ज़ीरो यानी टॉप रो पर, और एक्स जो है वो रैंडम इनमें से कोई भी पोजीशन पे स्पॉन कर देना। और फिर हम वही कह रहे हैं कि रिपीट फोर टाइम्स, क्या कि पहले एक हल्की सी हमने पॉज डाली है ताकि स्पॉन वो फर्स्ट रो में हो और हमें दिखें कि वो फर्स्ट रो में स्पॉन हुई है एनिमी। उसके बाद हमने कहा है कि वाई की जो वैल्यू है वो एक से इंक्रीमेंट करते रहना, बिकॉज अभी वाई ज़ीरो है, फिर वाई वन होगा तो यहाँ पे, टू होगा तो यहाँ, थ्री होगा तो यहाँ, फोर होगा तो यहाँ। तो इस तरीके से फोर टाइम्स वाई की वैल्यू वन से इंक्रीमेंट करना ताकि वो ऊपर से नीचे एनिमी आए।
और हर स्टेप कितना वो नीचे आए, कितना पॉज लेके नीचे आए, वो हम यहाँ से डिटरमिन कर रहे हैं, जो कि गेम का चैलेंज कितना है वो यहाँ से डिटरमिन हो जाएगा। और फिर हम यहाँ कह रहे हैं कि जब वो फाइनल इस रो में आ जाएगी तो उसको डिलीट कर देना। तो मैं यहाँ भी कह रहा हूँ एनिमी टू, क्योंकि ये एनिमी टू को हम स्पॉन करा रहे थे, एनिमी वन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, तो हम कह रहे हैं डिलीट एनिमी टू। और फाइनली मैं यहाँ पर ये एनिमी इसको अपडेट करना भूल गया, तो यहाँ हम कह रहे हैं कि एनिमी टू की वैल्यू जो है उसकी एक्स कोऑर्डिनेट को वन से इंक्रीमेंट करना। तो हम इसको अब टेस्ट करके देख सकते हैं सिमुलेटर में। तो हमारी जो एनिमी है वो अब दो आ रही हैं, पर दोनों एकदम एक स्पीड में आ रही हैं। तो इसको थोड़ा चेंज करने के लिए हम यहाँ कर सकते हैं कि एक की जो हम डिले है वो थोड़ा चेंज कर देते हैं। तो मैं यहाँ एनिमी टू के लिए कह रहा हूँ कि 250 मिली सेकेंड्स के वेट पे आना, और यहाँ पर भी अगर हम चाहें तो थोड़ा स्पॉनिंग में भी चेंज कर सकते हैं, तो मे बी हम कहेंगे 75 मिली सेकेंड्स वेट करके आना। तो अब अगर मैं टेस्ट कर रहा हूँ तो हमारी दो एनिमीज़ जो हैं वो नीचे गिर रही हैं। पर अगर आपने देखा कि वो फर्स्ट वाली जब एनिमी टकराई थी तो गेम ओवर नहीं हुआ था, क्योंकि अभी हमने वो कंडीशन डाली नहीं है। ये एनिमी टकराई पर हमारी, हमारा गेम ओवर नहीं हुआ। अब हमारा गेम ओवर हुआ। ये इसलिए हुआ है क्योंकि हमने जो नीचे हम लूजिंग कंडीशन चेक कर रहे थे वहाँ पे हम केवल कोलिजन जो है वो एनिमी वन का चेक कर रहे हैं। तो हमें यहाँ पर इस स्टेटमेंट को बदलना है, हमें कहना है कि प्लेयर वन या तो एनिमी वन को टच कर रहा हो या एनिमी टू को टच कर रहा हो तो गेम ओवर। तो ये करने के लिए हम लॉजिक में जाकर हम एक ये बूलियन लॉजिक का ये और स्टेटमेंट ला रहे हैं, क्योंकि हम यहाँ कहना क्या चाहते हैं कि या तो प्लेयर जो है वो एनिमी वन को टच कर रहा हो, और मैं इसे डुप्लीकेट कर रहा हूँ और यहाँ लगा रहा हूँ और के आगे, या जो हमारा प्लेयर है वो एनिमी टू को टच कर रहा हो। इन दोनों में से ईदर ऑफ the conditions अगर ट्रू है, चाहे कंडीशन वन ट्रू है चाहे कंडीशन टू जो है वो ट्रू है कि प्लेयर एनिमी वन को टच कर रहा है या प्लेयर एनिमी टू को टच कर रहा है, तो गेम ओवर हो जाना चाहिए। तो हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। तो अब हमारी ये दो नीचे आ रही हैं और अब हम प्लेयर जो है वो जिस भी एनिमी से टकराएगा गेम जो है वो ओवर हो जाएगा। अब हमारा गेम जो है वो ज़्यादा चैलेंजिंग हो गया है क्योंकि क्योंकि अब हमारी दो एनिमीज़ आ रही हैं। और सेम लॉजिक पे अगर आप चाहो तो एक एनिमी थ्री का वेरिएबल क्रिएट करके इस, इसको चेंज करके ये पूरा एक एनिमी थ्री के लिए भी बना सकते हो। और फॉर एवर कंडीशन में फिर आपको एक और और ऐड करके चेक करना पड़ेगा कि whether player is touching enemy one और टू और थ्री, तो जो भी लूजिंग कंडीशन है वो यहाँ पर गेम ओवर की कंडीशन वो ट्रिगर हो जाएगी।
नेक्स्ट चीज़ हम ये करते हैं कि अभी आ, हमारा जो गेम है उसमें जैसे ही फर्स्ट कोलिजन हो रहा है तो गेम ओवर हो जा रहा है। तो इसको थोड़ा मोर गेम लाइक बनाने के लिए हम लाइव्स की कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं कि फर्स्ट कोलिजन में नहीं गेम ओवर हो, मे बी हम प्लेयर को तीन लाइव्स दे देंगे कि जब तीन लाइव्स ख़त्म हो जाएंगी तब जो है वो गेम ख़त्म हो। तो ये करने के लिए हम क्या करेंगे कि हम फिर से वेरिएबल में जाके एक नया वेरिएबल बनाएंगे और हम उसका नाम दे रहे हैं लाइफ, और हम कह रहे हैं कि जब गेम शुरू होगा तो लाइफ नाम के वेरिएबल को रीसेट कर देना, और यहाँ हम वैल्यू डिफाइन कर रहे हैं, आप जितनी भी लाइफ देना चाहते हो। तो मैं कह रहा हूँ लाइफ नाम का जो वेरिएबल है उसका काउंट जो है वो थ्री होगा। तो हम लाइफ इक्वल्स थ्री पे हम चलेंगे, स्टार्ट करेंगे गेम, और जब फर्स्ट एक्सीडेंट होगा तो हम क्या करेंगे, लाइफ जो ये वेरिएबल है उसकी वैल्यू एक से कम कर देंगे। तो मैं फिर वेरिएबल में जाके यहाँ कह रहा हूँ change the variable called life by minus one. तो यानी कि क्या होगा कि हमने यहाँ पे कहा कि लाइफ का वेरिएबल की वैल्यू थ्री है और जब पहला कोलिजन होगा तो वो माइनस वन होके टू हो जाएगी, फिर दूसरा कोलिजन होगा तो फिर से माइनस वन होके वो वन हो जाएगी, और तीसरा कोलिजन जब होगा तो वो माइनस वन होके ज़ीरो हो जाएगी, लाइफ का जो वेरिएबल का काउंट है वो ज़ीरो हो जाएगा। और फिर हम क्या कह रहे हैं कि मैं फिर से लॉजिक में जाके एक और इफ़ का स्टेटमेंट ला रहा हूँ, और अब हम यहाँ चेक करना चाहते हैं कि अगर जो हमारा लाइफ का वेरिएबल है, लाइफ नाम का जो हमारा वेरिएबल है, अगर उसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, तीन से घटते घटते ज़ीरो हो जाएगी, तब जो है गेम ओवर होगा। तो हम इसको टेस्ट कर सकते हैं। मैं सिमुलेटर में ये चला रहा हूँ और ये हमारी एनिमीज़ नीचे आ रही हैं, और जब भी पहला कोलिजन, फर्स्ट कोलिजन में गेम एंड नहीं होना चाहिए, पर यहाँ पर फर्स्ट कोलिजन में ही गेम एंड हो गया, जबकि हमने यहाँ पे कहा है कि लाइफ का जो वेरिएबल है वो जब उसका काउंट तीन बार कम होगा तब गेम ओवर होगा। तो ये इसलिए हो रहा है क्योंकि जब ये कोलिजन हो रहा है तो इतना फास्ट ये कोलिजन की वैल्यू बदल रही है कि वो सिंगल कोलिजन में ही लाइफ नाम के वेरिएबल की वैल्यू को minus one minus one minus one करते हुए ज़ीरो कर दे रहा है। तो हमारे को यहाँ पर एक छोटी सी पॉज ऐड करनी पड़ेगी ताकि जब कोलिजन होगा तो जो हमारा ये जो कंडीशन चेक हो रही है वो थोड़ा सा पॉज होके फिर चेक होगी, ताकि आ, आ, हमारी ये जो एनिमी की डिलीट एनिमी जो भी यहाँ पर आ, हो रहा है इसको ट्रिगर करने का चांस मिले। तो इसके लिए मैं फिर से बेसिक में जाके आ, एक पॉज की कमांड ला रहा हूँ और मैं यहाँ कह रहा हूँ कि जब कोलिजन होगा तो half a second, 500 milli seconds wait करके फिर लाइफ नाम के वेरिएबल की वैल्यू माइनस वन करना। तो अब हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं कि अब हमारा फर्स्ट कोलिजन हुआ, सेकंड कोलिजन हुआ, थर्ड कोलिजन हुआ और थर्ड कोलिजन के बाद जाके गेम ओवर हुआ। तो ये जो हमारी अब हमारा जो है ये मोर गेम लाइक एक्सपीरियंस हो गया है कि गेम चैलेंजिंग भी हो गया है कि बुलेट्स जो हैं वो दो at at the same time दो एनिमी बुलेट्स नीचे आ रही हैं और हमने लाइफ भी इंट्रोड्यूस कर दी है। फाइनल चीज़ हम ये करते हैं थोड़ा और गेम को एनहेंस करने के लिए इसमें म्यूज़िक हम डाल सकते हैं, स्पेशली अगर आपके पास micro:bit का वर्जन टू है जिसमें ऑन बोर्ड स्पीकर है तो फिर ये गेम बहुत अच्छा साउंड भी करेगा। तो हम क्या चाहते हैं कि जब बटन ए या बटन बी प्रेस होगा तब कोई साउंड बजे, और जब कोलिजन हो तब कोई साउंड बजे, और मे बी जब गेम ओवर हो तब कोई और डिफरेंट साउंड बजे। तो पहले हम ए और बी की साउंड के लिए कोई थोड़ा म्यूज़िक यहाँ डाल देते हैं। तो मैं म्यूज़िक के प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स में जाके यहाँ पर हम एक बहुत छोटा कोई टोन बजाना चाहते हैं, तो मैं ये प्ले टोन लेके आ रहा हूँ और मैं यहाँ डाल रहा हूँ कि जब बटन ए प्रेस होगा तो प्लेयर प्लेयर की जो एक्स कोऑर्डिनेट है उसको माइनस वन से चेंज करना और एक छोटी सी कोई टोन बजा देना। तो मिडल सी अगर यहाँ पे आप इसको खोलोगे तो जैसे ये हारमोनियम वगैरह में जो कीबोर्ड होता है या कीबोर्ड में जो कीज़ होती हैं ये हैं, तो ये मिडल सी यानी सा जो है वो सा का सुर बोलेगा यहाँ पर, और ये बहुत लंबा बोलेगा, जबकि हम चाहते हैं वो क्विकली एक छोटी सी साउंड प्रोड्यूस हो और उसके बाद वो रुक जाए। तो इसके लिए फिर मैं यहाँ पर ये वन होल बीट के बदले यहाँ कह रहा हूँ केवल one sixteenth of a beat, छोटा सा सा ऐसे करके टोन बजेगी जब हम ए बटन प्रेस करेंगे। और सेम चीज़ मैं डुप्लीकेट कर रहा हूँ कि अगर बटन बी भी दबेगा तब भी साउंड इस तरीके से बजेगी। तो अब हम इसको सिमुलेटर से ट्राई कर सकते हैं। तो ये जो है ए और बी करने पर हमारी एक हल्की सी साउंड प्रोड्यूस हो रही है, और आपको आप साउंड कौन सी प्रोड्यूस करना चाहते हो आप कोई भी यहाँ पे नोट जो है वो सिलेक्ट कर सकते हो। फिर यहाँ पर जहाँ पर अगर प्लेयर जो है वो एनिमी की बुलेट को डॉज नहीं कर पाता है और वो लाइफ लूज़ करता है, तो यहाँ पर भी हम एक छोटा कोई ऐसे ही साउंड डाल सकते हैं। तो मैं फिर से म्यूज़िक में जाके प्ले टोन का यही लाकर यहाँ कह रहा हूँ कि मे बी मिडल एफ़ का जो टोन है वो बजा देना, और वो भी one sixteenth of a beat के लिए बजाना। और फाइनली जहाँ गेम ओवर है हम वहाँ पर भी कोई साउंड का इफ़ेक्ट डाल सकते हैं। तो मैं फिर से म्यूज़िक में जाके और मैं यहाँ से आ, ये स्टार्ट मेलोडी ला रहा हूँ और यहाँ ड्रॉप डाउन से कोई नेगेटिव सी टोन से म्यूज़िक का लूप सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो मैं फ्यूनरल सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो मैं कह रहा हूँ कि start the melody called funeral repeating once and अगर लाइफ अकाउंट ज़ीरो होगा तो, और उसके बाद गेम ओवर। तो अब अगर हम इसको सिमुलेटर में ट्राई करेंगे तो इस तरीके से हम साउंड इफ़ेक्ट्स डाल के अपना जो गेम प्लेइंग एक्सपीरियंस है उसको और एनहांस कर सकते हैं। फाइनली मैं इसको micro:bit में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ और उसके बाद हम इसको micro:bit में खेल के देख सकते हैं।